हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बात बताने जा रही हूँ। एक छोटा सा सवाल पूछती हूँ आपसे, देखती हूँ कितने लोग आंसर कर पाते हैं। क्या आपको पता है कि एक अच्छे शिक्षक का गुण क्या होता है? एक अच्छा शिक्षक वही होता है जो बिना अपने स्टूडेंट्स के बीच में भेदभाव किए हुए उसके माइंड को और उसके हार्ट को प्योर करने का काम करता है, उसके थॉट्स को प्योर करने का काम करता है। उसे ये सिखाता है कि भेदभाव करने से, नफ़रत फैलाने से ये नफ़रत सिर्फ भड़कती है और ज़्यादा बढ़ती है। तो मेरी गुजारिश है उन सभी लोगों से जो इस वक्त प्रेजेंट टाइम में टीचिंग कर रहे हैं, वो बिना भेदभाव किए अपने स्टूडेंट्स के बीच में प्रेम व्यवहार को बढ़ावा दें और उन्हें ये सिखाएँ कि अपने काम के प्रति कैसे ईमानदार रहना है और फुल फोकस के साथ उसे कैसे अपने से बेस्ट देना है। किसी भी सब्जेक्ट को अच्छा करने के लिए उसके कॉन्सेप्ट को समझना बेहद ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए सबसे पहले आजकल ऐसा होता है कि जब भी कोई स्टूडेंट किसी भी टीचर से सवाल करता है या किसी भी टीचर से कोई क्वेश्चन पूछता है तो टीचर को अगर जवाब नहीं पता होता तो बड़ी ही बेरहमी से उस बच्चे की भरे क्लास में इंसल्ट करके उन्हें बैठाल देते हैं। ये करना बहुत ही ज़्यादा गलत है, जो कि नहीं किया जाना चाहिए। सारे टीचर्स को ज़्यादातर इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चा अगर कोई सवाल आपसे पूछ रहा है तो अगर उसकी जानकारी आपको नहीं है तो साफ-साफ भरी क्लास में एडमिट कर लीजिए कि बेटा इस बात का आंसर मैं आपको कल दूंगा या कल दूंगी या परसों दूंगा या परसों दूंगी, या एक फिक्स्ड टाइम बता दीजिए उस स्टूडेंट को, तब तक वो वेट कर लेगा और आप उसका आंसर फाइंड आउट करके उसे बताएं, ना कि भरे क्लास में अपने आप को सही साबित करने के लिए बच्चे की बुरी तरीके से उसके थॉट्स की, उसके क्वेश्चंस की बेइज्जती कर दें और उसको इतना ज़्यादा नीचा दिखा दें जिसकी वजह से बच्चा हैरान परेशान हो जाए और वो भविष्य में किसी भी आगे की क्लास में किसी भी दूसरे टीचर से हज़ार सवाल करना तो दूर, एक छोटा सा जनरल सा सवाल करते हुए भी डरे। तो टीचर्स को ये समझना चाहिए कि जब भी कोई बच्चा क्लास में उनसे क्वेश्चनिंग करता है सब्जेक्ट को या टॉपिक को लेकर के, तो टीचर कृपया करके बच्चों की बुरी तरह से बेइज्जती ना करें। हर टीचर को बच्चों की बेइज्जती करने से बचना चाहिए। ये एक अच्छे शिक्षक का गुण नहीं है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन बच्चे ने किया तो आप उसका आंसर करने में डिले कर रहे हैं या बच्चे को परेशान कर रहे हैं। तो सारे शिक्षक शिक्षिकाओं से ये गुजारिश है कि अगर बच्चा कोई सवाल करे तो बड़ी ही विनम्रता से उसका आंसर दें, ना कि उसे क्लास में जलील करें। ऐसा बिल्कुल भी ना करें कोई भी टीचर। ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है। Thanks for watching my video. I hope you like this information. So please subscribe my channel if you like this information.